दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कौटिल्य के द्वारा दिए गए मंडल सिद्धांत के बारे में। कौटिल्य ने एक बुक लिखी थी जिसका नाम है अर्थशास्त्र, और इसी बुक यानी अर्थशास्त्र में ही इन्होंने मंडल सिद्धांत के बारे में बात की है। अब देखो, कौटिल्य का जो मंडल सिद्धांत है इसमें राजा के बारे में बताया गया है। इसमें बताया है कि राजा का कर्तव्य जो है वो राज्य की सुरक्षा के साथ साथ राज्य का यानी अपने साम्राज्य का विस्तार करना भी है, और इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए चाणक्य ने यानी कौटिल्य ने मंडल सिद्धांत दिया। इस सिद्धांत में उन्होंने अलग-अलग राज्यों के जरिए दूसरे राज्यों के प्रति अपनाई गई नीति का वर्णन किया है। उन्होंने बताया कि साम्राज्य के विस्तार के लिए कुछ ऐसे प्रोसेस होते हैं जिन्हें हमें फॉलो करना होता है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि इन प्रोसेस को फॉलो करते समय हमें ध्यान रखना होगा कि साम्राज्य का विस्तार करने के लिए हमें शत्रु के बजाय मित्रों की संख्या बढ़ानी होगी। क्योंकि देखो क्या होता था कि प्राचीन काल में भारत बहुत सारे छोटे-छोटे राज्यों का अस्तित्व था और कई बार ऐसा भी होता था कि राज्यों की सुरक्षा के लिए उन्हें दूसरे राज्यों से समझौता भी करना पड़ता था। इसलिए कौटिल्य का ये मानना था कि युद्ध करके विजय हासिल करके अपने साम्राज्य का विस्तार करने वाले राजा को हमेशा अपने शत्रुओं की तुलना में मित्रों की संख्या ज्यादा बढ़ानी चाहिए, जिससे शत्रुओं पर नियंत्रण यानी कंट्रोल रखा जा सके। इसके साथ साथ ही उनका ये भी मानना था कि जो निर्बल राज्य हैं उन्हें शक्तिशाली पड़ोसी राज्यों से हमेशा सतर्क रहना चाहिए और इसी के साथ साथ उन्हें अपने समान स्तर वाले जो राज्य हैं उनके साथ मिलकर शक्तिशाली राज्यों का जो विस्तार नीति है उनसे बचने के लिए एकजुट होना चाहिए या फिर एक मंडल बनाना चाहिए। तो देखो, इन सारी बातों का मतलब ये है कि कौटिल्य का मानना ये था कि अगर कोई राजा दूसरे राज्यों से लड़कर या फिर जीतकर अपने राज्य का विस्तार करना चाहता है, उसे बढ़ाना चाहता है, तो उसे अपने दुश्मनों के राज्यों की संख्या की तुलना में अपने दोस्तों की यानी अपने मित्रों की संख्या बढ़ानी होगी, जिससे क्या होगा कि वो उसके प्रभाव क्षेत्र में बना रहेगा। लेकिन वहीं दूसरी ओर जो कमजोर राज्य होते हैं उन्हें अपने शक्तिशाली पड़ोसियों से सावधान रहना चाहिए और इसके साथ ही विस्तारवादी नीतियों को अपनाने वाली महाशक्तियों से खुद को बचाने के लिए ऐसे राज्यों का एक मंडल या फिर घेरा बनाना चाहिए। मतलब ये कि जो कमजोर राज्य हैं उन्हें एकजुट होकर अपने जो शत्रु राज्य हैं उनको नियंत्रित करने की कोशिश करनी चाहिए। अब देखो, ये जो सारी बातें हैं, ये जो प्रोसेस है, ये एक डायनेमिक सिस्टम है। अब इसे डायनेमिक क्यों कहा गया है? क्योंकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स बनाने हैं और फ्रेंड्स बनाने के लिए आपको क्या करना होगा कि आपको अपने अलायंस में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शामिल करना होगा। इस तरीके से ये जो प्रोसेस है, ये जो स्टेप्स है, ये कंटिन्यू चलते जाएँगे। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना कि ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपके अलायंस में, आपके गठबंधन में पाँच आदमी हैं तो छठा आदमी नहीं आ सकता, क्योंकि जैसे जैसे इस अलायंस में वृद्धि होगी, बढ़ावा होगा, वैसे वैसे इस तरीके से ये प्रोसेस कंटिन्यू चलता रहेगा और तब तक चलता रहेगा जब तक कि उन्हें लड़ाई में जीत हासिल नहीं हो जाती। तो अब देखो, ये माना गया है कि आपका पड़ोसी आपका स्वाभाविक शत्रु है और पड़ोसी का पड़ोसी आपका मित्र है। एक्चुअली क्या है ना कि जब हम कौटिल्य की रचनाओं को पढ़ते हैं तो उस समय हमारे दिमाग में सबसे पहले यही आता है कि मंडल एक संस्कृत शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है व्रत। अब ये जो मंडल है, ये जो व्रत है, इसे और अच्छे से समझाने के लिए कौटिल्य ने कुछ खास तरीका अपनाया है। तो सबसे पहले तो इन्होंने यहाँ पर इस मंडल को सर्कल ऑफ द स्टेट्स यानी राज्यों का व्रत कहा है, जिसमें इन्होंने बारह राज्यों को शामिल किया है। अब ये जो बारह राज्य हैं, इनमें पांच मित्र राज्य यानी फ्रेंडली स्टेट्स, पांच शत्रु राज्य यानी एनिमी स्टेट्स, एक मध्यम राज्य यानी एक मीडियम स्टेट और एक उदासीन राज्य यानी न्यूट्रल स्टेट शामिल है। यहाँ पर उदासीन राज्य यानी न्यूट्रल स्टेट का मतलब है जिसका कुछ भी लेना देना नहीं होगा, मतलब उन्हें लड़ाई झगड़े से कोई मतलब नहीं है। अब यहाँ पर यह बताया गया है कि सिद्धांत के अनुसार ये जो मंडल है, ये जो घेरा है या फिर ये जो व्रत है, इसका सेंटर यानी मुख्य बिंदु विजिगीषु होता है, जो अपने पड़ोसी राज्य को जीत कर अपने राज्य में मिलाने की कोशिश करता है। क्योंकि ये माना जाता है और सही भी है कि मानवीय स्वभाव के अनुसार हर राजा राज्य विस्तार की नीति अपनाता है। अब देखो, आप लोग ये सोच रहे होंगे कि विजिगीषु होता क्या है। तो देखो, यहाँ पर विजिगीषु का मतलब होता है वो राजा जो जीतने की या विजय होने की इच्छा रखता है। मतलब ये कि ये जो प्रक्रिया है, ये जो प्रोसेस है, वो विजिगीषु के जरिए ही शुरू की जाएगी, क्योंकि वही अपने पड़ोसी राज्यों को जीतने की कोशिश करता है। अब क्या होगा कि जब वो पड़ोसी राज्यों को जीतने की कोशिश करेगा, तब इस दौरान उसे कुछ दुश्मन मिलेंगे तो कुछ दोस्त मिलेंगे। अब जब दोस्त मिलेंगे तो वो क्या करेगा, उन्हें अपने अलायंस में यानी अपने गठबंधन में जोड़ेगा और अपने राज्य का विस्तार करेगा। तो अब आपके यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि इस तरीके से वो अपनी विस्तार नीति को अपनाता है और आगे बढ़ता जाता है। अब देखो कि कौटिल्य ने जो मंडल सिद्धांत में बारह राज्यों का वर्णन किया है, उन्हें हम एक एक करके देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले आता है विजिगीषु। मैंने आपको पहले बताया था कि इस मंडल में, इस मंडल का जो सेंटर होता है, जो मुख्य बिंदु होता है, वो होता है विजिगीषु। अब ये जो विजिगीषु होता है, ये होता है प्रमुख राज्य। अब विजिगीषु ये जो राज्य है, इसका जो राजा है, ये क्या इच्छा रखता है, ये जीतने की इच्छा रखता है, क्योंकि ये एक बहुत ही महत्वाकांक्षी राजा होता है और ये साम दाम दंड भेद किसी भी तरीके की नीति अपनाकर अपने राज्य का विस्तार करना चाहता है। अब विजिगीषु के पास का जो राजा होता है, जो राज्य होता है, यानी जो उसका पड़ोसी देश होता है, वो होता है अरि। और अरि जो होता है वो विजिगीषु का शत्रु होता है और इस अरि की वजह से हमेशा विजिगीषु तनाव की स्थिति में रहता है। लेकिन अरि के पास में जो राज्य हैं जो देश है वो है मित्र, और ये क्या है, ये अरि का पड़ोसी राज्य है। अब ये अरि का पड़ोसी राज्य होने के साथ साथ उसका दुश्मन भी है, लेकिन ये लेकिन ये विजिगीषु का मित्र है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि पड़ोसी का पड़ोसी आपका मित्र होता है, इसी तरीके से विजिगीषु का जो पड़ोसी है यानी अरि है वो उसका दुश्मन है, लेकिन अरि का जो पड़ोसी है वो उसका मित्र है। अब क्या होगा कि जब भी युद्ध की स्थिति बनती है तब ये जो मित्र है ये विजिगीषु की सहायता करेगा, क्योंकि मित्र जो है वो अरि का शत्रु है। अब इस मित्र के बाद आता है अरि मित्र। अब इसके नाम से ही झलक रहा है कि ये अरि का मित्र है, इसलिए जब युद्ध होता है तब ये अरि की सहायता करता है, और वो भी विजिगीषु के खिलाफ। अब अरि मित्र के पास का जो देश है, जो राज्य है, वो है मित्र मित्र। अब ये क्या है, मित्र का मित्र, मतलब विजिगीषु के मित्र का मित्र। तो जाहिर सी बात है कि जब युद्ध की स्थिति होगी तब ये विजिगीषु की हेल्प करेगा, उसकी सहायता करेगा। क्योंकि क्या होता है कि जो हमारे दोस्त का दोस्त होता है वो एक तरीके से हमारा भी दोस्त होता है। अब इसके बाद जो राज्य आता है वो है अरि मित्र मित्र। अब ये जो राज्य है ये अरि की सहायता करता है विजिगीषु के खिलाफ। तो ये जो शासक थे, ये जो राज्य थे, ये थे विजिगीषु के सामने के शासक, यानी ऊपर के राज्य। अब हम बात करेंगे विजिगीषु के पीछे वाले राज्यों के बारे में। तो विजिगीषु के पीछे के जो राज्य उनमें सबसे पहले आता है पाशनी ग्रह। अब पाशनी ग्रह जो है ये विजिगीषु के पीछे का शत्रु है, और इस पाशनी ग्रह के बाद में आता है आक्रंद। अब ये जो आक्रंद है ये पाशनी ग्रह के पीछे का शत्रु है, लेकिन विजिगीषु का मित्र है। जैसे विजिगीषु के ऊपर की तरफ अरि था जो उसका शत्रु था, और अरि के बाद जो था वो उसका मित्र था। सेम वैसे ही विजिगीषु के नीचे की तरफ जो पार्ष्णि ग्रह है वो उसका शत्रु है, और जो आक्रंद है वो विजिगीषु का मित्र है। और इसके बाद यानी आक्रंद के बाद आता है पासनी ग्रह सार। अब ये जो पासनी ग्रह सार है ये पासनी ग्रह का मित्र होता है, और इस वजह से ये विजिगीषु का शत्रु होता है। इसलिए ये युद्ध के टाइम पर विजिगीषु के खिलाफ पासनी ग्रह का साथ देता है। और अब पासनी ग्रह सार के बाद में आता है आक्रंद सार। ये आक्रंद सार आक्रंद का मित्र है। अब ये आक्रंद का मित्र है तो जाहिर है कि ये विजिगीषु का भी मित्र होगा, और युद्ध के टाइम पर विजिगीषु की हेल्प करेगा, उसकी सहायता करेगा। अब देखो विजिगीषु के नीचे और ऊपर की तरफ जो मित्र राज्य थे, जो शत्रु राज्य थे, वो दोनों आ गए हैं। यानी जो पांच फ्रेंडली स्टेट्स थे और पांच एनिमी स्टेट्स थे वो दोनों हो गए हैं। अब हमारे बचते हैं मीडियम और न्यूट्रल स्टेट्स। अब ये जो स्टेट्स हैं ये विजिगीषु के दोनों तरफ होते हैं, यानी राइट में भी होते हैं और लेफ्ट में भी होते हैं। क्योंकि मध्यम जो होता है ना ये विजिगीषु और अरि के बीच का राज्य होता है, क्योंकि न तो विजिगीषु इसका शत्रु या मित्र है और न ही अरि। इस तरीके से ये दोनों का मित्र ही होता है। लेकिन इसके बाद जो आता है वो है उदासीन राज्य यानी न्यूट्रल स्टेट, और ये होता है सबसे शक्तिशाली राज्य या देश, क्योंकि ये न्यूट्रल होता है, इसका कोई भी मित्र नहीं होता। ये अरि का भी शत्रु होता है तो विजिगीषु का भी शत्रु होता है, लेकिन ये सबसे ज्यादा शक्तिशाली होता है, जो मौका देखते ही किसी को भी हरा सकता है।
जैसे इस टाइम पर यानी वर्तमान में अगर हम देखें तो अमेरिका न्यूट्रल देश है, क्योंकि अमेरिका जो है वो बहुत सारे राज्यों से, बहुत सारे देश से संबंध तो बनाता है, लेकिन किसी का भी मित्र नहीं है, क्योंकि अमेरिका के बराबर ऐसा कोई भी शक्तिशाली देश है ही नहीं। इसलिए वो सिर्फ अपने प्रॉफिट के लिए, अपने हित को ध्यान में रखकर संबंध बनाता है दूसरे देशों से। इसलिए ये उदासीन है यानी न्यूट्रल है और सबसे ज्यादा पावरफुल है। तो ये था Kautilya ka mandal siddhant, जिसके जरिए उन्होंने जो राज्य की विदेश नीति होती है उसे नियंत्रित करने की कोशिश की है।